दोस्तों, यही है Moroccan tiles design. ये वही tiles है जिसकी हमने बात की हुई थी। ये आठ इंच बाई आठ इंच की Moroccan tiles है और ये ट्रेंडिंग बहुत आज के डेट में चल रही है, लेटेस्ट है, नया है और अच्छा है, जो आप कहीं भी इसको लगवा सकते हैं और बहुत एक अच्छा लुक आ सकता है। और वीडियो को आप लाइक कर लीजिएगा, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कोई आपको क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई तुरंत मिल जाएगा दोस्तों। और वीडियो पसंद आता है तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक अच्छे से पहुंचती रहे दोस्तों। ये पूरा देखिए बालकनी में tiles लगाई गई है दोस्तों।
तो दोस्तों, ये हमारा जो इस फ्लोरिंग पे लगाई गई है tiles को, ये लंबाई है और ये देख सकते हैं, ये जो हमारा लंबाई, ये बालकनी की लंबाई है, तीस फीट लंबी बालकनी है और पूरा दस फीट इसकी चौड़ाई है। कुछ जगह पे तीन ही फीट दिया गया है और कुछ जगह पे दस फीट दिया गया है। तो इस जगह पे हमने बालकनी की फ्लोरिंग पे tiles को लगाया हुआ है और ये मैट फिनिश tiles है, vitrified tiles है, आठ इंच बाई आठ इंच की tiles है। गुड। अब ये जो हमारी देख सकते हैं, ये जो डिज़ाइन tiles में देख रहे हैं आप, ये एक अच्छा डिज़ाइन हमारे tiles में बनकर आ रही है। हम चाहें तो ये जो साइज़ की tiles है और जो ये डिज़ाइन की tiles है, ऐसे tiles की डिज़ाइन में हम कई तरीके के डिज़ाइन बनाकर लगा सकते हैं। इसमें देखिए बहुत खूबसूरत इस फ्लोरिंग में tiles design दिख रही है और इसकी जो स्क्वाटिंग लगाई गई है, स्क्वाटिंग भी एक मैच कर कर स्क्वाटिंग फिटिंग की गई है, जो बहुत एक अच्छा लुक दे रही है। ये देख सकते हैं। और ये सटा कर लगाई गई है और उसमें ग्राउट किया गया है। ये पूरा ट्रैक्टर की पहिया की जैसे इसकी डिज़ाइन बनाई गई है। आप कोई भी एंगल से देखेंगे तो आपको बहुत अच्छा लुक आएगा इस डिज़ाइन में। तो इस तरीके के डिज़ाइन आप भी अपने घर में करवा सकते हैं दोस्तों। ये इंटीरियर डिज़ाइन किया गया था और उस इंटीरियर डिज़ाइन में इसको अच्छे डिज़ाइन की गई है।
और इस tiles को दोस्तों अगर आप कहीं भी लगवाना चाहें तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाथरूम की वॉल पे भी लगा सकते हैं, बाथरूम के फ्लोर भी लगा सकते हैं, किचन के वॉल पे भी लगा सकते हैं, किचन के फ्लोर भी लगा सकते हैं, बेडरूम फ्लोरिंग भी लगा सकते हैं। ये एक बहुत खूबसूरत डिज़ाइन बनकर आपके घर में आने वाली है। तो इस तरीके के आप tiles कहीं भी आप लगा सकते हैं। अगर हाँ आपका बाथरूम पे वॉश बेसिन के सामने लगाना चाह रहे हैं तो वहाँ पास भी आप लगा सकते हैं। ये एक ऐसी tiles की डिज़ाइन है कि इसमें दस डिज़ाइन बहुत आसानी से बन सकती है और एक साथ आप कई डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं दोस्तों। हमें जो देख रहे हैं, हमें जो ठीक लगा हमने वो डिज़ाइन इसमें बनाकर लगाया हुआ है, जो एक बहुत खूबसूरत प्यारा सा लुक इस डिज़ाइन में देखने को मिल रहा है। अब इसमें हम बात करने वाले हैं, ये मैट फिनिश tiles होती है और ये देखिए इसकी जो पॉलिश होती है बहुत ही हार्ड और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की इसकी पॉलिश होती है। जल्दी से इसकी पॉलिश ख़त्म होने वाली नहीं है दोस्तों। इस tiles में यही खासियत है और बहुत ही मजबूत tiles होती है ये। आप इसको कहीं भी लगवा सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है ये। इस तरीके के डिज़ाइन आठ इंच के ये tiles है, आठ बाई आठ की। और इस tiles का जो नाम दिया गया है murakkan tiles के नाम से इसको पहचान दिया गया है दोस्तों, ये देख सकते हैं। तो जो पहले के टाइम में tiles आती थी उसी साइज़ में आज की डेट में आती है। अब उसका डिज़ाइन चेंज कर दिया गया है और एक नए तरीके से इसको पेश किया गया है ताकि लोग इसको लगवा सकें, क्योंकि ये कुछ दिन पहले लगती थी और फिर बाद में ये मार्केट से दूर हो गई थी, फिर ये मार्केट में आना चालू हो गई है दोस्तों अब, और इसकी डिमांड बढ़ रही है क्योंकि इसमें एक थ्री डी डिज़ाइन पैटर्न में इसको लाया जा रहा है, इसलिए लोग इसको ट्रेंडिंग पे इसको लगा रहे हैं दोस्तों। तो आपको अपने घर के कहीं भी इसको लगवाना चाहें तो लगवा सकते हैं। इस tiles में कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, इसमें गंदगी भी नहीं चिपकेगी, स्क्रैच भी नहीं आएगा और लंबा चलेगा और लंबा टिकेगा दोस्तों। ग्लॉस से आपसे रिक्वेस्ट है, ग्लॉसी tile से ज़्यादा ये सब tiles चलने वाला है। देखिए दोस्तों, कितनी खूबसूरत इसकी डिज़ाइन लग रही है। कोई भी एंगल से आप देखेंगे तो आपको ये समझ नहीं आएगा कि ये क्या साइज़ की tiles लगाई गई है। देखने में लग रहा है बड़ी साइज़, पर है ये आठ इंच इंच बाई आठ इंच की tiles. और हमारा जो बेडरूम फ्लोरिंग में tiles लगाई गई है वो चार आठ की ग्लॉसी tiles लगाई गई है और उसी से मिलता जुलता हमारी बालकनी की tiles लगाई गई है। और इसमें जो ग्राउट किया गया है ब्लैक कलर का ग्राउट किया गया है दोस्तों। और ये पूरा वर्किंग कंप्लीट हो चुका है। तो आप भी अपने घर में ऐसे ही tiles का डिज़ाइन चॉइस करें और नया लुक और नया डिज़ाइन आपके घर में भी आ सके दोस्तों। ओके my friend दोस्तों।